Hello friends, welcome back to my channel. तो लास्ट वीडियो में हमने जो मफलर बनाया था उसके साथ आज हम कैप बनाएंगे और इस कैप को हम बना के मफलर के साथ में अटैच करेंगे। तो बहुत ही सिंपल तरीके से मैं बिगनर्स के लिए इसको बता रही हूँ। तो पिछली बार जो हमने वीडियो बनाई थी वो हमने थोड़ी सी कैप डिफरेंट टाइप से बनाई थी और इसमें हम बिल्कुल डिफरेंट टाइप से बनाएंगे। तो डिज़ाइन हमारा सेम है, जो हमने मफलर के लिए रखा था वही डिज़ाइन हम कैप के लिए भी रखेंगे, क्योंकि इसके साथ में हम अटैच भी करेंगे इसको। और जो नीडल है वो भी सेम यूज़ करेंगे, डिज़ाइन भी सेम और नीडल भी बिल्कुल सेम टू सेम। तो ये मैंने इसको बना लिया है, ये देखिएगा मैंने यहाँ पर इसमें डाले हैं फोर्टी स्टिचेस, मैंने इसमें डाल लिए हैं, ये फोर्टी स्टिचेस हैं और मैंने इसकी लेंथ रख ली है अठारह इंच। तो सत्रह और अठारह के बीच में हम इसकी लेंथ को रख सकते हैं। तो बिल्कुल मैंने इसको सीधा सीधा बनाया है, मतलब अपने डिज़ाइन के हिसाब से। तो ये अठारह इंच हो गया, ये देखिएगा यहाँ पर ये अठारह इंच इसकी लेंथ हो गई है, ठीक। तो चालीस फंदे डाल के सेम डिज़ाइन मफलर वाला रख के हमने इसको अठारह इंच बना लिया और अब हम इसको करेंगे कास्ट ऑफ। तो अब इसको कास्ट ऑफ मैं कर लेती हूँ। तो कास्ट ऑफ करने के लिए हम क्या करेंगे, पहले हम दो फंदों का एक बनाएंगे और फिर हम इस फंदे को वापस से नीडल में डालेंगे और फिर से हम दो फंदों का एक बनाएंगे। अब इस एक फंदे को हम वापस नीडल में डालेंगे और आगे वाले फंदे के साथ इसको बुन के एक बनाएंगे। अब यहाँ पर हम कास्ट ऑफ बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करेंगे, क्योंकि हमारे जो फंदे हैं वो भी हमारे थोड़े से लूज़ ही डले हुए हैं, तो कास्ट ऑफ भी हम लूज़ करेंगे। और बाद में देखिएगा हम क्या करेंगे। तो पहले इस पूरी रो को मैं कास्ट ऑफ कर लेती हूँ और फिर मैं आगे आपको दिखाती हूँ। अब ये देखिएगा फंदे हमारे घट चुके हैं और अब हम धागे को इतना लंबा लेंगे कि हम आराम से इसको स्टिच कर सकें। तो ये हमने धागा ले लिया स्टिच करने के लिए और अब हम यहाँ पे इसको कट कर देंगे और ये जो हमारा फंदा है इसके बीच में से हम धागे को निकाल देंगे। इस तरह से। तो अब हम इसको उल्टी साइड को अंदर करेंगे और सीधी साइड को ऊपर की तरफ रखेंगे इस तरह से, ठीक है, क्योंकि हमें जो स्टिच करना है वो सीधी साइड से स्टिच करना है। तो मैंने आपको पहले भी बताया कि सीधी साइड से स्टिच करने में फिनिशिंग जो है वो ज़्यादा आती है। तो ये देखिएगा, ये जो हमारी धारियाँ हैं सीधा सीधा इस तरीके से हमें इसकी एक साइड को सिल लेना है। देखिए दोनों को हमने मिलाया। सबसे पहले हमने जो हमारे दोनों धागे एक तरफ आ गए हैं तो हम पहले इसको नॉट लगा लेंगे।
अब इस धागे को हम बाद में स्टिचिंग के लिए यूज़ करेंगे तो इसके, इसे हम ऐसे ही छोड़ देंगे। ये हमारा वो वाला धागा है जो हमने फंदे डालते वक्त लिया था। और अब हमें इसको पकड़ के इस तरीके से दोनों साइड को स्टिच करना है। एक बार हमें इस साइड से लेना है और एक बार हमें इस साइड से लेना है। वैसे तो मैंने स्टिच करना पहले भी आपको बताया हुआ है, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा बता देती हूँ क्योंकि बिगनर्स को इजी हो जाएगा। तो एक साइड इस तरीके से हमें पकड़नी है और एक हमें इस तरफ से पकड़ते हुए पूरी कैप को स्टिच कर लेना है। तो बहुत ज़्यादा टाइट हमें इसको स्टिच नहीं करना है। तो ये देखिएगा, ये हमारा लास्ट में आ गए हम, ये हमारा पूरा स्टिच हो गया है। और अब इस धागे को हम अंदर की तरफ निकाल देंगे क्योंकि हमने सीधी साइड को ऊपर रखा हुआ है। वैसे तो देखिए हमने सिलाई इतनी सफाई से करी है, हम इसको कहीं से भी पहन सकते हैं। और अब चाहे हम इसको उल्टी तरफ करें या ना करें, फिर भी ये देखिएगा मैं आपको बताऊंगी। इसे हम अंदर लेके गए, यहाँ पे हमने इसे सिक्योर कर दिया, मतलब कि एक नॉट हमने लगा दी, पक्का कर दिया। और अब फिर से हमें इसको धागे को जो है वो छुपाना है। तो क्योंकि ये हमारी reversible design है और हमें इसे दोनों तरफ से पहनना है, तो इसलिए हम इसकी जो सिलाई है उसको भी बहुत सफाई से हम कर देंगे। इस तरीके से हम धागे को छुपा देंगे और अब हम इसको यहाँ पर कट कर देंगे। ठीक है, तो ये हमारा बीच में ही मर्ज हो जाएगा, बिल्कुल पता नहीं चलेगा हमने कहाँ से सिला है। ये हमारी सिलाई हो गई। अब ये देखिएगा, ये हमारा एक तरफ से इस तरीके से बंद हो गया। अब क्या करेंगे, एक साइड हमारे मफलर की जो, जो ये वाली है, देखिएगा लेंथ हमारी ये है, ये जो हमारी धारियाँ ऐसे जा रही हैं। अब ये वाली जो साइड ओपन है हमारी, जहाँ पर हमने फंदे डाले थे, जहाँ पे हमने फंदे डाले थे और एक साइड जहाँ पे हमने कास्ट ऑफ किया था, ये दोनों साइड अब हमें मफलर के साथ में अटैच करनी है। ठीक है, तो क्या करेंगे हम, देखो ये वाला धागा हमारा यहाँ पर है, इसको हम डालेंगे सुई में। बाद में हमें और ज़रूरत पड़ेगी तो हम और ले लेंगे, लेकिन फ़िलहाल हम ये वाला धागा सुई में डालेंगे। और ये धागा जो है हमारा बिल्कुल सेंटर में है, ये देखिएगा ये धागा हमारा सेंटर में है। अब क्या करेंगे देखिएगा, अब हमारा जो मफलर है इसका हम सेंटर पॉइंट लेंगे। इस तरीके से हम मफलर को डबल करेंगे और इसका सेंटर पॉइंट निकाल लेंगे, ये वाला। ठीक है, तो दोनों में से कोई भी साइड आप ले सकते हो, ये वाली भी ले सकते हो और वो भी, दोनों साइड हमारी सेम टू सेम है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। बता देती हूँ फिर से, ये देखिएगा यहाँ से पकड़ा और इस तरीके से हमने इसको मिलाया और ये आ गया हमारा, डबल करके मिलाना है, ठीक है। तो डबल करके जब हमने मिलाया तो ये आ गया हमारे मफलर का सेंटर पॉइंट। तो दोनों साइड से आप कहीं से भी ले लीजिएगा, ये भी ले सकते हो, ये भी ले सकते हो। और अब हम क्या करेंगे देखिएगा, ये भी हमारा मफलर है, ये इसका सेंटर पॉइंट है, इसमें हम लगाएंगे सेंटर पॉइंट में मार्कर। ठीक, अब ये हमारी जो कैप है इसका भी हमने सेंटर पॉइंट लिया इस तरह से। अब सेंटर पॉइंट से हम आधा इसको इधर स्टिच कर देंगे। सेंटर पॉइंट से सेंटर पॉइंट को पहले तो हम मिलाएंगे। ये हमने मफलर को खोल लिया और सबसे पहले हमने सेंटर पॉइंट से सेंटर पॉइंट को मिलाया। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से हमने मिलाया और अब फिर हमें वैसे ही सिलना है।
ये मिलाया हमने और अब एक साइड हम कैप की पकड़ेंगे और एक साइड हम मफलर की पकड़ेंगे। वो अपने आप इक्वल हो जाएगा जब हम एक एक पकड़ते हुए स्टिच करेंगे तो। तो इसमें ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बहुत सिंपल है ये, क्योंकि हम एज स्टिच जितना क्लीन बनाएंगे उतना ही हमें स्टिच करने में इजी होगा। तो बस इस तरीके से सेंटर पॉइंट से हम इसको यहाँ तक सिल लेंगे। ये मैं बिगनर्स के लिए बता रही हूँ स्पेशली, इसलिए मैंने इसमें ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं किया है इसको कैप को। तो ये बहुत जल्दी भी बनेगी और बहुत आसान भी है बनाना इसको। तो मैं इसको यहाँ तक स्टिच कर लेती हूँ पूरा और फिर दिखाती हूँ आपको। ये देखिएगा इस तरीके से ये हो जाएगा हमारा। तो ये देखिएगा ये हम लास्ट में आ गए। तो लास्ट में हम आके इसको यहाँ पर सिक्योर कर देंगे फिर से अगेन। ये किया और फिर से इसको हमें छुपाना है, पूरे धागा हमें नज़र नहीं आना चाहिए। तो थोड़ा सा ऊपर तक ले जाके हम इस धागे को फिर कट कर देंगे। ये देखिएगा, ये मैं इस तरफ से दिखाती हूँ आपको। वहाँ पे अभी जो धागा है जो, जो हमने जोड़ा है तो उसको हम फिनिश कर लेंगे। ये देखिएगा इस तरह से हमने इसको मफलर के साथ में अटैच कर दिया। तो अभी हमने आधा किया है, अब हम आधा और करेंगे। अब ये वाली साइड, ये हमारी कास्ट ऑफ वाली साइड थी जो हमने इधर कर दी। अब ये जो हमने जहाँ पर हमने फंदे डाले थे ये वो वाली साइज़ है, वो वाली साइड है, ठीक है। तो अब इसको भी हम इस तरफ स्टिच कर देंगे। तो फिर से हम इसको स्टिच करना सेंटर पॉइंट से ही शुरू करेंगे। थोड़ा सा धागा हम ज़रूर छोड़ेंगे क्योंकि इतना धागा ताकि हम इसको आराम से बाद में फिनिशिंग कर सकें इस धागे से। तो इस साइड भी हम ऐसे ही सिलेंगे। एक बार हम कैप की साइड पकड़ेंगे और एक बार हम मफलर की साइड पकड़ेंगे। तो ये पूरा स्टिच करके फिर मैं दिखाती हूँ आपको। तो ये हमने स्टिच कर लिया है और अब जो हमने ये हमारी नॉट वगैरह है इनको हम फिनिश कर लेंगे यहाँ पर, ठीक है। और ये देखिएगा ये हमारी हुडी कैप हो गई एकदम से तैयार। ये देखिए, तो बहुत ही सिंपल है ये। और मफलर का जो वीडियो है वो मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताई है मफलर कैसे बनाना है, तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी मफलर का, तो आप वहाँ से देख करके मफलर बना लीजिएगा। तो ये देखिएगा बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है और बहुत ही प्यारी इसकी फिटिंग भी आई है, बहुत अच्छी इसकी फिटिंग आई है। तो बहुत सिंपल है, ये देखिए ये इस तरह से बैठेगा, ये। ये देखिएगा। तो बनाइए फिर और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो आपको कैसी लगी। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पर फिनिशिंग कर लेती हूँ इसकी और फिर मिलते हैं अगले किसी वीडियो में। तब तक के लिए thank you and bye bye.